Welcome to MALUKA IAS. हम लोग prelims बूस्टर सीरीज को रन कर रहे हैं जिसमें हम लोग पॉलिटी को खत्म करने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। पॉलिटी में अब ये हमारा अंतिम वीडियो है, इसके बाद जैसे हिस्ट्री मैंने आप लोगों को बोला था वो शुरू होगी। पॉलिटी में अब तक हम लोगों ने बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को देख लिया है। आज हम लोग कुछ मिसलिनियस टॉपिक्स देखेंगे जिसको लेकर सवाल बन सकता है, कौन-कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट हो सकती हैं उसके बारे में बात करेंगे। और अंत में ये बात करेंगे कि पॉलिटी को लेकर यूपीएससी के prelims में आप लोगों को किस तरह से डील करना है। लास्ट के पांच सात मिनट उस पर हम लोग बात कर लेंगे। सबसे पहले देखते हैं, देखते हैं मिसलिनियस टॉपिक के अंदर कौन कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सबसे पहले तो भाई आप लोग एक चीज याद रखिएगा, ट्रिब्यूनल के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। ठीक है, कुछ कुछ क्वेश्चन इसको लेकर बन सकते हैं, अधिकरणों को लेकर, है ना। सबसे पहली चीज, इनका मूल संविधान में उल्लेख नहीं था, मूल संविधान में उल्लेख नहीं था, पहला पॉइंट तो ये याद रखिएगा। फिर बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के माध्यम से इनको, इनके बारे में प्रावधान किए गए, है ना। और कौन से अनुच्छेद में प्रावधान किए गए? अनुच्छेद 323 और अनुच्छेद 323 ख में। जो 323 क है वो आपको केंद्र सरकार को प्रशासनिक अधिकरण गठित करने के लिए क्या करता है, पावर देता है, सशक्त करता है। और दूसरा अगर आप लोग देखेंगे 323 ख में प्रशासन के अलावा अन्य मामलों के लिए भी ट्रिब्यूनल गठित किए जा सकते हैं। अब इसके अंदर जो डिफरेंस है उसको आप लोगों को बहुत ध्यान से समझना है। ठीक है, 323 क में और ख में क्या डिफरेंस है इसको लेकर समझ लीजिए भाई। सबसे पहली चीज ये है, 323 क में समझ रहे हैं ना आप लोग, प्रशासनिक अधिकरण मतलब प्रशासनिक विवाद जो होते हैं, जैसे ias अधिकारियों के बीच में या इनको लेकर किसी भी तरह का विवाद है, उसको लेकर डिसीजन देने का काम कौन करेगा, ट्रिब्यूनल करेगा, है ना। तो पहली चीज यह है कि इसको लेकर संसद कानून बना सकती है। ठीक है, बट एक चीज याद रखिएगा, जो कंफ्यूजन यहां पर हो सकता है, क्या सिर्फ केंद्र के जो प्रशासनिक जो अधिकारी हैं उनके लिए कानून बनाई? नहीं, नहीं। आप देखेंगे केंद्रीय प्रशासनिक विवाद हो या राज्यों की प्रशासनिक विवादों को लिए भी कौन गठित करेगी, का, अधिकरण संसद ही गठित करेगी। मैं फिर से दोहरा देता हूं, इसमें ऐसा प्रावधान नहीं है। प्रशासनिक <clears throat> मामलों के लिए संसद के पास पावर है कि वो अधिकरण गठित कर सकती है, बट वो सिर्फ और सिर्फ केंद्रीय प्रशासन के लिए नहीं, राज्य की प्रशासनिक सेवाओं के अधिकारियों के विवादों के लिए भी कहीं ना कहीं पर गठन करने का अधिकार, ट्रिब्यूनल गठित करने का अधिकार संसद के पास है। ठीक है, पहली चीज तो आप ये समझिए। दूसरा, जो 323 ख है, इसके लिए अन्य मामलों के लिए ट्रिब्यूनल गठित किया जा सकता है, बट यहां पर संसद प्लस राज्य की विधानसभा, संसद प्लस विधानसभा दोनों के पास ये पावर है कि वो दोनों मामलों, अन्य मामलों के लिए अधिकरण की गठित कर सके। ठीक है, एक चीज तो ये। दूसरा यहां पर यह समझिए कि जो ट्रिब्यूनल होते हैं, ठीक है, जो आपका जैसे मैं कहता हूं कि कैट वगैरह है, प्रशासनिक अधिकरण है, पहले तो यह प्रावधान था कि इसके इसके द्वारा दिए गए निर्णय जो हैं, ट्रिब्यूनल द्वारा दिए गए निर्णय में सिर्फ अपील जो है सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है, है ना। बट बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने यह प्रावधान किया कि आपको पहले इसके अगर किसी डिसीजन के विरुद्ध आप लोगों को अपील कर दिया तो पहले आप लोगों को हाई कोर्ट जाना चाहिए। तो वर्तमान प्रक्रिया यह है कि अगर किसी ट्रिब्यूनल के निर्णय के विरुद्ध अपील करनी है तो कहां जाना होगा, हाई कोर्ट, उसके बाद आप सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। दूसरा, ये जो ट्रिब्यूनल है, केंद्रीय प्रशासनिक जो अधिकरण बनाए जाते हैं, इसका जो इसके क्षेत्राधिकार क्या है, कौन कौन से अधिकारियों को लेकर यह कर सकता है। सबसे पहले अखिल भारतीय सेवाएं, है ना, मैं यहां पर बता देता हूं, न्याय क्षेत्र इसका जो है अखिल भारतीय सेवाएं जो है के अधिकारी जो होंगे, जैसे ias आईपीएस वगैरह, ठीक है। दूसरा अगर आप लोग देखेंगे तो राज्य की जो सेवाएं हैं, है ना, राज्यों की मैंने आप लोगों को बताया उसके तक भी इनका क्षेत्राधिकार निश्चित है। और दूसरा केंद्रीय लोक सेवा, जो सेंट्रल आप लोग सर्विसेज देखते हैं, केंद्रीय लोक सेवाएं, है ना, इंडियन जो हम लोग बात करते हैं इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज वगैरह के लिए, ये सब सेवाओं में भी जो अधिकारी हैं उनको लेकर कोई विवाद है तो भी ट्रिब्यूनल इसको उसका क्षेत्राधिकार होगा। और तीसरी चीज याद रखिएगा, नागरिक केंद्र के कोई नागरिक सिविल पद हो या सेना के सेना के भी जो सिविल पद होंगे, ध्यान से सुनिएगा, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, सेना के जो सिविल पद होंगे वो भी इसके क्षेत्राधिकार में आएंगे, ठीक है। एक बार फिर से इसको देख लीजिएगा। तो फिर कौन कौन इसमें शामिल नहीं होगा, ये सवाल यूपीएससी शायद एक बार पूछ चुका है, वो भी यहां पर क्लियर हो जाना चाहिए, कौन कौन इसमें शामिल नहीं होगा। एक तो सैन्य जो अधिकारी है, सैन्य अधिकारी हो या सदस्य हो, सैन्य अधिकारी या सदस्य, वो इसमें शामिल नहीं होंगे। सुप्रीम कोर्ट के जो कर्मचारी हैं वो इसमें नहीं आएंगे। और तीसरा, संसद के सचिवालय के जो कर्मचारी हैं, ठीक है, संसद के सेक्रेटेरिएट के जो कर्मचारी हैं वो भी इसमें शामिल नहीं होंगे, ठीक है, इसके क्षेत्राधिकार के तहत नहीं आएंगे। ये तीन क्वेश्चन इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट बन सकते हैं ट्रिब्यूनल को लेकर, ये हम लोगों ने कहानी समझ ली। एक जल्दी से और इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लीजिएगा कि कौन कौन सी समितियां चुनाव सुधार से संबंधित है। चुनाव सुधार को लेकर कौन कौन सी समितियां हैं, जैसे अगर आप लोग देखेंगे ताराकुंडे समिति, ठीक है, दूसरा दिनेश गोस्वामी समिति, दिनेश गोस्वामी समिति, ठीक है। अगर आप लोग देखेंगे इसके बारे में भी आप लोगों को पता होना चाहिए कौन कौन सी हैं। जैसे वोहरा समिति भी है, ठीक है, वोहरा समिति भी इसमें आएगी, और इंद्रजीत गुप्ता समिति जो है वो भी चुनाव सुधार से जुड़ी हुई है। तो ये जो समितियां हैं अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, ताराकुंडे समिति, दिनेश गोस्वामी समिति, वोहरा समिति, इंद्रजीत गुप्ता समिति, ये जो है चुनाव सुधार से जुड़ी समितियां हैं, है ना। तो इसको लेकर भी एक सवाल बन सकता है, तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। दूसरा आगे लास्ट में एक चीज और देख लेते हैं भाई, दल बदल कानून, सबसे पहली चीज फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो है बावनवा संवैधानिक संशोधन, उसके माध्यम से इसको जोड़ा गया है 1985। दूसरी, इससे जुड़ी जो कई बार यूपीएससी Prelims में सवाल पूछ चुका है, इससे जुड़ी अनुसूची कौन सी है, ठीक है, तो दसवीं अनुसूची में इससे संबंधित प्रावधान किए गए हैं, ठीक है। दो चीजें तो ये हो गई। अब एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये आता है कि दल बदल कानून के तहत प्रावधान क्या है, कौन जो है इसके तहत निर्योग्य घोषित किया जा सकता है, है ना। जानते होंगे आप लोग, दल बदल करने वाले जो व्यक्ति होते हैं, जो एक दल से दूसरे दल में जाते रहते हैं, उस पर रोक लगाने के लिए इस जो है संशोधन अधिनियम को पारित किया गया था। अब इसके अंदर क्या प्रावधान है? पहला प्रावधान तो यह है कि अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए अपनी इच्छा से ही किसी राजनीतिक दल की सदस्यता को छोड़ दे, ठीक है, पहली चीज ये। दूसरा, अनुपस्थित रहे, अगर कोई मतदान होना है अपने दल की किसी मैटर को लेकर, उसमें वो अनुपस्थित रहे और पंद्रह दिन के भीतर, मैं फिर से दोहरा रहा हूं, फिफ्टीन डेज के भीतर अगर उसने माफी नहीं हासिल की हो, यहां पर यूपीएससी दस दिन कर देगा, ठीक है, हो सकता है तीस दिन कर दे, नहीं, फिफ्टीन डेज के भीतर अगर उसने अपने ही दल से माफीनामा प्राप्त नहीं किया हो तो वो निर्योग्य घोषित हो जाएगा। पहला प्रावधान तो ये है। दूसरा, अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो उसके बिना दल के चुना गया है ना, कई बार ऐसा होता है कि आप लोग स्वैच्छिक रूप से कहीं ना कहीं पर चुनाव लड़ते हैं, है ना, निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं, तो निर्दलीय व्यक्ति जो है अगर किसी दल में शामिल हो जाएगा तो वो भी निर्योग्य हो जाएगा। और तीसरा और इंपॉर्टेंट फैक्ट ये बनता है कि कोई मनोनीत सदस्य है, अगर वो छह माह के बाद, अब इसमें कंफ्यूजन रहता है, छह माह से पहले अगर वो किसी सदस्य का दल का सदस्य बन जाएगा कोई दिक्कत नहीं है, बट छह माह के बाद अगर कोई मनोनीत सदस्य है किसी दल में शामिल हो जाता है तो उसको निर्योग्य घोषित कर देंगे। ये भी प्रावधान किसमें किया गया है, दल बदल कानून के तहत। तो ये ओवरऑल कहानी थी जो आपको समझनी थी। ओवरऑल मैंने कोशिश की है कि पॉलिटी को लेकर कहां से चीजें किस तरह से बन सकती हैं, सारे टॉपिक मैंने क्लियर करने की कोशिश की है, ठीक है। अब हम लोग जल्दी से दो तीन मिनट में ये देख लेते हैं कि Prelims के एग्जामिनेशन के दिन आपको पॉलिटी को किस तरह से डील करना है। देखिए भाई, सबसे पहली चीज तो आप लोग ये याद रखेंगे, सबसे पहली चीज तो याद रखेंगे, सवाल को बहुत अच्छे से पढ़ना है, प्रश्न को बहुत अच्छे से पढ़ना है आपको। बहुत बार यूपीएससी शब्दों की हेराफेरी करता है, है ना, वर्ड्स गेम करता है, कुछ आगे लिख देगा कुछ पीछे लिख देगा, तो इसको बहुत ध्यान से, सबसे पहले सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है। दूसरी चीज, यूपीएससी के सवाल में यह देखना है कि जहां पर संविधान लिखा हो, संविधान शब्द जहां लिखा हो उसको लेकर अच्छे से देखने का प्रयास करना है कि कहां पर संविधान का, क्योंकि यूपीएससी बहुत सारे ऑप्शन में यह डालता है, संविधान में इस चीज का उल्लेख किया गया है, संविधान में लाभ के पद का उल्लेख है, संविधान में न्यायिक समीक्षा का उल्लेख है, संविधान में यह प्रावधान, वो वर्ड जो होता है, प्रश्न जो है, लाइन को वो ध्यान से पढ़ना है और मोस्ट प्रोबेबली वो गलत ही होगा।
है ना। संविधान जहां पर लिखा होगा उसको, उस लाइन को बहुत ध्यान से आप लोगों को पढ़ना है और सोचना है कि क्या ऐसा उल्लेख किया गया है संविधान में, है ना। तो इस तरह से चीजों को आप लोगों को देखना है। और दूसरा, जल्दबाजी नहीं करनी, मैं फिर से कह रहा हूं, शब्दों की हेरफेर यूपीएससी करता है। और जो टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए हैं, है ना, जो जो टॉपिक्स मैंने आप लोगों को बताए हैं कि इस तरह से आप लोगों को रिवाइज करना है, उनको उस तरह से देख लेना है। लेटेस्ट जो अधिनियम पारित किए गए होंगे उसके बारे में भी प्रावधान आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से अधिनियम में किस तरह के, अगर कोई संवैधानिक संशोधन अधिनियम या कोई भी ऐसा बिल आया है जिसके माध्यम से जो करंट अफेयर का डाटा हो वो आप लोगों को उसमें से ऐड कर देना है। इस स्टैटिक पोर्शन मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों का कवर करवा दिया है, ठीक है। उसमें अगर आप लोग करंट अफेयर को ऐड कर लेंगे तो आपकी पॉलिटी की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी। और मैं लगातार ये कहता हूं, कम से कम 3 से 4 सब्जेक्ट ऐसे होने चाहिए जिसमें आपकी 90% की एक्यूरेसी रेट होनी चाहिए, जिसमें पॉलिटी एक है। 13 से 14 क्वेश्चन यूपीएससी ने पिछले साल पूछे हैं, उसमें से आपको सारे के सारे सही करने का आपका रेशियो होना चाहिए, तब जाकर Prelims में आप लोगों का स्कोर जो है वो सेफ जोन में आप लोग ले पाएंगे, ठीक है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।